मैं गणेश जी को प्रणाम करता हूँ, शिव जी को प्रणाम करता हूँ, विष्णु भगवान को प्रणाम करता हूँ, ब्रह्मा जी को प्रणाम करता हूँ, सभी देवी देवताओं, यक्षों सभी को प्रणाम करता हूँ। शुरू करते हैं इकतालीसवां अध्याय, श्री कृष्ण का मथुरा जी में प्रवेश। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, अक्रूर जी इस प्रकार स्तुति कर रहे थे। उन्हें भगवान श्री कृष्ण ने जल में अपने दिव्य रूप के दर्शन कराए और फिर उसे छिपा लिया। ठीक वैसे ही जैसे कोई नट अभिनय में कोई कई रूप, कोई रूप दिखाकर फिर उसे पर्दे की ओट में छिपा दे। जब अक्रूर जी ने देखा कि भगवान का यह वह दिव्य रूप अंतर्धान हो गया, तब वे जल से बाहर निकल आए और फिर जल्दी जल्दी सारे आवश्यक कर्म समाप्त करके रथ पर चले आए। उस समय वे बहुत ही विस्मित हो रहे थे। भगवान श्री कृष्ण ने उनसे पूछा, चाचा जी, आपने पृथ्वी, आकाश या जल में कोई अद्भुत वस्तु देखी है क्या? क्योंकि आपकी आकृति देखने से ऐसा ही जान पड़ता है। अक्रूर जी ने कहा, प्रभु, पृथ्वी, आकाश या जल में और सारे जगत में जितने भी अद्भुत पदार्थ हैं वह सब आप में ही हैं, क्योंकि आप विश्व रूप हैं। जब मैं आपको ही देख रहा हूँ तब तब ऐसी कौन सी अद्भुत वस्तु रह जाती है जो मैंने ना देखी हो? भगवान, जितनी भी अद्भुत वस्तुएं हैं, वह पृथ्वी में हो या जल अथवा आकाश में, सब की सब जिनमें हैं, उन्हीं आपको मैं देख रहा हूँ। फिर भला मैंने यहाँ अद्भुत वस्तु कौन सी देखी? भागवत में भी ऐसा कई बार आया है कि जब भगवान ने सृष्टि करी, जब मैंने जैसे पिछली बार बताया था कि महतत्व बनाया और पृथ्वी, जल, अग्नि और वो सब बनाया, उसके बाद भगवान उसमें प्रवेश कर जाते हैं संसार में, ऐसा भी शास्त्रों में लिखा है। तो इसीलिए इन्होंने हर जगह भगवान को देखा। भगवान सर्वव्यापक भी हैं। ये जो भगवान के साथ जो गुण हैं, सत्य संकल्प और सर्वव्यापक, उसमें ये भी आता है। सात गुण हैं श्वेताश्वतर उपनिषद में ऐसा लिखा है। गांधी नंदन अक्रूर जी ने यह कहकर रथ हाँक दिया और भगवान श्री कृष्ण तथा बलराम जी को लेकर दिन ढलते ढलते वे मथुरापुरी जा पहुँचे। परीक्षित मार्ग में स्थान स्थान पर गांवों के लोग मिलने के लिए आते और भगवान श्री कृष्ण तथा बलराम जी को देखकर आनंद मग्न हो जाते। वे एकटक उनकी ओर देखने लगते, अपनी दृष्टि हटा नहीं पाते। नंद बाबा आदि ब्रजवासी तो पहले से ही वहां पहुंच गए थे और मथुरापुरी के बाहरी उपवन में रुक कर उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। उनके पास पहुंचकर जगदीश्वर भगवान श्री कृष्ण ने विनीत भाव से खड़े अक्रूर जी का हाथ अपने हाथ में लेकर मुस्कुराते हुए कहा, चाचा जी, आप रथ लेकर पहले मथुरापुरी में प्रवेश कीजिए और अपने घर जाइए। हम लोग पहले यहाँ उतर कर फिर नगर देखने के लिए आएंगे।
अक्रूर जी ने कहा, प्रभु, आप दोनों के बिना मैं मथुरा में नहीं जा सकता। स्वामी, मैं आपका भक्त हूँ। भक्त वत्सल प्रभु, आप मुझे मत छोड़िए। भगवान आइए, चलें, मेरे परम हितैषी और सच्चे सुहृद भगवान। आप बलराम जी, ग्वाल बालों तथा नंद राय जी आदि आत्मियों के साथ चलकर हमारा घर सनात कीजिए। हम गृहस्थ हैं। आप अपने चरणों की धूलि से हमारा घर पवित्र कीजिए। आपके चरणों की धोवन गंगा जल या चरणामृत से अग्नि देवता पितर सब के सब तृप्त हो जाते हैं। प्रभु, आपके युगल चरणों को पखार कर महात्मा बलि ने वह यश प्राप्त किया जिसका गान संत पुरुष करते हैं। केवल यश ही नहीं, उन्हें अतुलनीय ऐश्वर्य तथा वह गति प्राप्त हुई जो अनन्य प्रेमी भक्तों को प्राप्त होती है। राजा बलि की बात हो रही है यहाँ पे। वामन भगवान जब गए थे, आपके चरणों तक गंगा जी ने तीनों लोक पवित्र कर दिए। सचमुच वह मूर्तिमान पवित्रता है। उन्हीं के स्पर्श से सगर के पुत्रों को सदगति प्राप्त हुई और उसी जल को स्वयं भगवान शंकर ने अपने सिर पर धारण किया। यहाँ पे सगर के पुत्रों के बारे में लिखा है। सगर के पुत्र जो थे उन्होंने सागर बनाया था, मतलब उन्होंने घोड़ा जो था ना, उन्होंने अश्वमेध यज्ञ करवाया था सगर ने, और उनके पुत्र घोड़ा ढूँढने गए थे। तो वहाँ पे इंद्र ने वो कपिल मुनि के पास घोड़ा बाँध दिया था, और जब वो सगर के जो पुत्र थे वो कपिल मुनि के पास गए थे, तो कपिल मुनि ने जब आँखें खोली तो उन्होंने भस्म कर दिया उनको, क्योंकि वो उनको लड़ने के लिए दौड़ रहे थे उनके पास। इसलिए फिर जो सगर के जो बाकी जो पुत्र हुए थे उन्हीं के वंश में गंगा जी लाने के लिए भगीरथ जी फिर गंगा जी लेके आए थे, जिससे उनकी मुक्ति हो सके। ये सगर की स्टोरी थी। यहाँ पे आया ना शॉर्ट में, उन्हीं के स्पर्श से सगर के पुत्रों को सदगति प्राप्त हुई और उसी जल को स्वयं भगवान शंकर ने अपने सिर पर धारण किया। यदुवंश शिरोमणि, आप देवताओं के भी आराध्य देव हैं, जगत के स्वामी हैं। आपके गुण और लीलाओं का श्रवण तथा कीर्तन बड़ा ही मंगलकारी है। उत्तम पुरुष आपके गुणों का कीर्तन करते रहते हैं। नारायण, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। श्री भगवान ने कहा, चाचा जी, मैं दाऊ भैया के साथ आपके घर आऊँगा और पहले इस यदुवंशियों के द्रोही कंस को मारकर तब अपने सभी सुहृद स्वजनों का प्रिय करूँगा। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित, भगवान के इस प्रकार कहने पर अक्रूर जी कुछ अनमने से हो गए। उन्होंने पुरी में प्रवेश करके कंस से श्री कृष्ण और बलराम के ले आने का समाचार निवेदन किया और फिर अपने घर गए। दूसरे दिन तीसरे पहर बलराम जी और ग्वालबालों के साथ भगवान श्री कृष्ण ने मथुरापुरी को देखने के लिए नगर में प्रवेश किया। भगवान ने देखा कि नगर के परकोटे में स्फटिक मणि, बिल्लौर के बहुत ऊंचे ऊंचे गोपुर, गोपुर का मतलब है प्रधान दरवाजे, तथा घरों में भी बड़े बड़े फाटक बने हुए हैं। उनमें सोने के बड़े बड़े किवाड़ लगे हैं और सोने की ही तोरण बाहरी दरवाजे बने हुए हैं। नगर के चारों ओर तांबे और पीतल की चार दीवारी बनी हुई है। खाई के कारण कहीं इस उस नगर में प्रवेश करना बहुत कठिन है। स्थान स्थान पर सुंदर सुंदर उद्यान और रमणीय उपवन केवल स्त्रियों के उपयोग में आने वाले बगीचे शोभायमान हैं। स्वर्ण से सजे हुए चौराहे, धनियों के महल, उन्हीं के साथ के बीच बगीचे, कारीगरों के बैठने के स्थान या प्रजा वर्ग के सभा भवन, टाउन हॉल और साधारण लोगों के निवास गृह नगर की शोभा बढ़ा रहे हैं। वैदूर्य, हीरे, स्फटिक, नीलम, मूंगे, मोती और पन्ने आदि से जड़े हुए छज्जे, चबूतरे, झरोखे एवं फर्श आदि जगमगा रहे हैं। उन पर बैठे हुए कबूतर, मोर आदि पक्षी भांति भांति की बोली बोल रहे हैं। सड़क, बाजार, गली एवं चौराहों पर खूब छिड़काव किया गया है। स्थान स्थान पर फूलों के गजरे, जवारे, खील और चावल बिखरे हुए हैं। घरों के दरवाजों पर दही और चंदन आदि से चर्चित जल से भरे हुए कलश रखे हैं और वे फूल, दीपक, नई नई कोप, कोपलें, फल सहित केले और सुपारी के वृक्ष छोटी छोटी झंडियों और रेशमी वस्त्रों से भलीभांति सजाए हुए हैं। परीक्षित वसुदेव नंदन भगवान श्री कृष्ण और बलराम जी ने ग्वालबालों के साथ राजपथ से मथुरा नगरी में प्रवेश किया। उस समय नगर की नारियाँ बड़ी उत्सुकता से उन्हें देखने के लिए झटपट अटारियों पर चढ़ाईं। किसी किसी ने जल्दी के कारण अपने वस्त्र और गहने उल्टे पहन लिए। किसी ने भूल से कुंडल, कंगन आदि जोड़े से पहने जाने वाले आभूषणों में से एक ही पहना और चल पड़ी। कोई एक ही कान में पत्र नामक आभूषण धारण कर पाई थी तो किसी ने एक ही पाँव में पायजेब पहन रखा था। कोई एक ही कान में, कोई एक ही आंख में अंजन आंज पाई थी और दूसरी बिना आंज आंजे ही चल पड़ी। कई रमणियां तो भोजन कर ही रही थी, वह हाथ का कौर फेंक कर चल पड़ी। सबका मन उत्साह और आनंद से भर रहा था। कोई कोई उबटन लगवा रही थी, वह बिना स्नान किए ही दौड़ पड़ी। जो सो रही थी वह कोलाहल सुनकर उठ खड़ी हुई और उसी अवस्था में दौड़ चली। जो माताएं बच्चों को दूध पिला रही थीं, वे उन्हें गोद से हटाकर भगवान श्री कृष्ण को देखने के लिए चल पड़ी। कमल नयन भगवान श्री कृष्ण मतवाले गजराज के समान बड़ी मस्ती से चल रहे थे। उन्होंने लक्ष्मी को भी आनंदित करने वाले अपने श्याम सुंदर विग्रह से नगर नारियों के नेत्रों को बड़ा आनंद दिया और अपनी विलासपूर्ण प्रगल्भ हंसी तथा प्रेम भरी चितवन से उनके मन चुरा लिए। जो ऐसे यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है, सेम इसी तरीके से जब राम जी गए थे जनकपुरी में, तब भी सभी स्त्रियों ने ऐसे ही देखा था भगवान को, राम जी और लक्ष्मण जी को। वैसे ही यहाँ पे भी है। मथुरा की स्त्रियां बहुत दिनों से भगवान श्री कृष्ण की अद्भुत लीलाएं सुनती आ रही थीं। उनके चित्त चिरकाल से श्री कृष्ण के लिए चंचल व्याकुल हो रहे थे।
आज उन्होंने उन्हें देखा। भगवान श्री कृष्ण ने भी अपनी प्रेम भरी चितवन और मंद मुस्कान की सुधा से सींच कर उनका सम्मान किया। परीक्षित, उन स्त्रियों ने नेत्रों के द्वारा भगवान को अपने हृदय में ले जाकर उनके आनंदमय स्वरूप का आलिंगन किया। उनका शरीर पुलकित हो गया। बहुत दिनों की विरह व्याधि शांत हो गई। मथुरा की नारियां अपने अपने महलों की अटारियों पर चढ़कर बलराम और श्री कृष्ण पर पुष्पों की वर्षा करने लगी। उसी समय उन उन स्त्रियों के मुख कमल प्रेम के आवेग से खिल रहे थे। ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्यों ने स्थान स्थान पर दही, अक्षत, जल से भरे पात्र, फूलों के हार, चंदन और भेंट की सामग्रियों से आनंदमग्न होकर भगवान श्री कृष्ण और बलराम जी की पूजा की और भगवान को देखकर सभी पुरवासी आपस में कहने लगे, धन्य है धन्य है, गोपियों ने ऐसी कौन सी महान तपस्या की है जिसके कारण वे मनुष्य मात्र को परमानंद देने वाले इन दोनों मनोहर किशोरों को देखती रहती हैं। इसी समय भगवान श्री कृष्ण ने देखा कि एक धोबी जो कपड़े रंगने का भी काम करता था उनकी ओर आ रहा है। भगवान श्री कृष्ण ने उससे धुले हुए उत्तम उत्तम कपड़े मांगे। भगवान ने कहा, भाई तुम हमें वस्त्र दो जो तुम जो हमारे शरीर में पूरे पूरे आ जाएं। वास्तव में हम लोग उन वस्त्रों के अधिकारी हैं। इसमें संदेह नहीं कि यदि तुम लोग तुम हम लोगों को वस्त्र दोगे तो तुम्हारा परम कल्याण होगा। परीक्षित, भगवान सर्वत्र परिपूर्ण हैं। जब सब कुछ उन्हीं का है फिर भी उन्होंने इस प्रकार मांगने की लीला की, परंतु वह मूर्ख राजा कंस का सेवक होने के कारण मतवाला हो रहा था। भगवान की वस्तु भगवान को देना तो दूर रहा, उसने क्रोध में भरकर आक्षेप करते हुए कहा, तुम लोग रहते तो सदा पहाड़ और जंगलों में, क्या वहाँ ऐसे ही वस्त्र पहनते हो? तुम लोग बहुत उद्दंड हो गए हो, तभी तो ऐसी बढ़ बढ़ कर बातें करते हो। अब तुम्हें राजा का धन लूटने की इच्छा हुई है। अरे मूर्खों, जाओ, भाग जाओ। यदि कुछ दिन जीने की इच्छा हो तो फिर इस तरह मत मांगना। राज कर्मचारी तुम्हारे जैसे उच्छृंखलों को कैद कर लेते हैं, मार डालते हैं और जो कुछ उनके पास होता है छीन लेते हैं। जब वह धोबी इस प्रकार बहुत बहक बहक कर बातें करने लगा, तब भगवान श्री कृष्ण ने तनिक कुपित होकर उसके एक तमाचा जमाया और उसका सिर धड़ाम से धड़ से नीचे जा गिरा। ये देखकर उस धोबी के अधीन काम करने वाले सब के सब कपड़ों के गट्ठर वहीं छोड़कर इधर उधर भाग गए। भगवान ने उन वस्त्रों को ले लिया। भगवान श्री कृष्ण बलराम जी ने मनमाने वस्त्र पहन लिए तथा बचे हुए वस्त्रों में से बहुत से अपने साथी ग्वालबालों को भी दिए। बहुत से कपड़े तो वहीं जमीन पर ही छोड़कर चल दिए। भगवान श्री कृष्ण बलराम जब कुछ आगे बढ़े तब उन्हें एक दर्जी मिला। भगवान का अनुपम सौंदर्य देखकर उसे बड़ी प्रसन्नता हुई। उसने उन रंग बिरंगे सुंदर वस्त्रों को उनके शरीर पर ऐसे ढंग से सजा दिया कि वह सब ठीक ठीक फब गए।
अनेक प्रकार के वस्त्रों से विभूषित होकर दोनों भाई और भी अधिक शोभायमान हुए। ऐसा जान पड़े, ऐसे जान पड़ते मानो उत्सव के श्वेत श्वेत और श्याम गजवाश, गजशावक भलीभांति सजा दिए गए हों। भगवान श्री कृष्ण उस दर्जी पर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने उसे इस लोक में भरपूर धन संपत्ति, बल ऐश्वर्य, अपनी स्मृति और दूर तक देखने सुनने आदि की इंद्रिय संबंधी शक्तियां दी और मृत्यु के बाद के लिए अपना सारूप्य मोक्ष भी दे दिया। सारूप्य मोक्ष, मोक्ष जो होते हैं वो पांच तरीके के होते हैं: साष्टी, सामीप्य, सालोक्य, सारूप्य और कैवल्य मोक्ष। पांच तरीके के होते हैं, जिसमें जो चार हैं वो तो सबसे अच्छे हैं, लेकिन कैवल्य मोक्ष बहुत ख़राब है। इसलिए ख़राब है क्योंकि उसमें अगर किसी को कैवल्य मोक्ष मिल गया तो इसका मतलब उसको प्रेमानंद जो है वो कभी भी नहीं मिलेगा। इसलिए कैवल्य मोक्ष से अच्छा तो ये है कि हम नरक चले जाएं। अगर नरक जाएंगे तो कम से कम मनुष्य जन्म मिलने के बाद कभी ये भी सोच सकते हैं कि हम प्रेमानंद प्राप्त कर पाएंगे। लेकिन अगर कैवल्य मोक्ष हो गया तो उसमें हम अपने स्वरूप को ही ख़त्म कर देते हैं, इसलिए वो मोक्ष अच्छा नहीं है। चार मोक्ष अच्छे हैं, साल सारूप्य, सामीप्य, सालोक्य और साष्टी। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण सुदामा माली के घर गए। उन्होंने दोनों भाइयों को देखते ही सुदामा उठ खड़ा हुआ और पृथ्वी पर सिर रख कर उन्हें प्रणाम किया। फिर उनको आसन पर बैठाकर उनके पांव पखारे, हाथ धुलाए और तदनंतर ग्वाल बालों के सहित सबकी फूलों की हार, पान, चंदन और सामग्रियों से विधिपूर्वक पूजा की। इसके पश्चात उसने प्रार्थना की, प्रभु आप दोनों के शुभागमन से हमारा जन्म सफल हो गया, हमारा कुल पवित्र हो गया। आज हम पितर, ऋषि और देवताओं के ऋण से मुक्त हो गए। वह हम पर परम संतुष्ट हैं। अगर यहाँ पे बात करें ऋण से मुक्त होने वाली, तो जितने भी ऋण होते हैं, देव ऋण, पितृ ऋण, अगर भगवान की पूजा आप करते हैं और अपने जो जितने भी कर्म हैं वो भगवान को समर्पित करते हुए चलते हैं, तो हमारे और कोई भी ऋण बाकी नहीं रहते हैं। कोई भी पितृ ऋण, देव ऋण, ये सारे ऋण जो हैं वो सब पूरे हो जाते हैं अगर आप भगवान की पूजा करते हैं तो। ऐसा यहाँ पे पढ़ने पे भी मालूम पड़ रहा है। आप दोनों संपूर्ण जगत के परम कारण हैं। आप संसार के अभ्युदय, उन्नति और निश्रेयस मोक्ष के लिए ही इस पृथ्वी पर अपने ज्ञान, बल आदि अंशों के साथ अवतीर्ण हुए हैं। इन्होंने भी एक रीज़न बताया भगवान के अवतार लेने का। यहाँ लिखा है मोक्ष के लिए ही इस पृथ्वी पर अपने ज्ञान, बल और आदि के अंशों के साथ अवतीर्ण हुए हैं। लेकिन मेन रीज़न जो मैंने बताया था वो याद रखिएगा, वो वो है परित्राण। मेन रीज़न वो है। बाकी बहुत सारे भगवान के अवतार के कारण होते हैं, लेकिन मेन कारण है परित्राण। परित्राण का मतलब होता है जैसे जो भगवान के जो संत होते हैं, जिनकी भगवत प्राप्ति हो चुकी होती है, जो भगवान को प्राप्त कर चुके होते हैं, वो माया के कोई भी विषयों को ग्रहण नहीं कर सकते। तो भगवान जो है वो उनको आनंद देने के लिए आते हैं, वो सिर्फ भगवान की चीज़ ले सकते हैं। जैसे जो हमारा मन बुद्धि होता है वो माइक होता है, लेकिन जो भगवत प्राप्ति जिसकी हो जाती है उसके पास दिव्य मन, दिव्य बुद्धि होता है। तो जो भगवान के संत होते हैं वो केवल दिव्य मन और दिव्य बुद्धि वाली ही वाली ही चीज़ों को ग्रहण कर सकते हैं। इसलिए भगवान उन, उन आते हैं उन, उन उनके पास उनको आनंद देने के लिए। ये शब्द, ये मतलब होता है परित्राण का। ये मेन कारण है भगवान का अवतार लेने का। वैसे बहुत सारे होते हैं और भी। यद्यपि आप प्रेम करने वालों से ही प्रेम करते हैं, भजन करने वालों को ही भजते हैं, फिर भी आपकी दृष्टि में विषमता नहीं है, क्योंकि आप सारे जगत के परम सुहृद और सबके आत्मा हैं और आत्मा हैं। आप समस्त प्राणियों और पदार्थों में सम रूप से स्थित हैं। मैं आपका दास हूँ। आप दोनों मुझे आज्ञा दीजिए कि मैं आप लोगों की क्या सेवा करूँ। भगवान, जीव पर आपका ये बहुत बड़ा अनुग्रह है, पूर्ण कृपा प्रसाद है कि आप उसे आज्ञा देकर किसी कार्य में नियुक्त करते हैं। राजेंद्र, सुदामा माली ने इस प्रकार प्रार्थना करने के बाद भगवान का अभिप्राय जानकर बड़े प्रेम और आनंद से भरकर अत्यंत सुंदर सुंदर तथा सुगंधित पुष्पों से गूंथे हुए हार पहनाए। जब ग्वाल बाल और बलराम जी के साथ भगवान श्री कृष्ण उन सुंदर सुंदर मालाओं से अलंकृत हो चुके, तब उन वरदायक प्रभु ने प्रसन्न होकर विनीत और शरणागत सुदामा को श्रेष्ठ वर दिए। सुदामा माली ने उनसे यह वर मांगा कि प्रभु, आप ही समस्त प्राणियों के आत्मा हैं, सर्वस्वरूप आपके चरणों में मेरी अविचल भक्ति हो। सर्वस्वरूप आपके चरणों में मेरी अविचल भक्ति हो, ये मांगा। जैसे विभीषण ने भी यही मांगा था कि विभीषण ने भगवान जब प्रकट हुए थे तब उनसे यही मांगा था कि अविचल भक्ति हो, आपके भक्तों में मेरा सौहार्द, मैत्री का संबंध हो और समस्त प्राणियों के प्रति अहेतुक दया का भाव बने रहे। अहेतुक का मतलब होता है बिना कारण के, ठीक है। और यहाँ पे जो आत्मा लिखा है, प्रभु आप ही समस्त प्राणियों के आत्मा हो। आत्मा का मतलब यहाँ लक्ष्य होना चाहिए, भगवान ही आनंद है ना, क्योंकि इसलिए आपके भक्तों से मेरा सौहार्द, मैत्री का संबंध हो और समस्त प्राणियों के प्रति अहेतुक दया का भाव बना रहे। भगवान श्री कृष्ण ने सुदामा को उसके मांगे हुए वर तो दिए ही, ऐसी लक्ष्मी भी दी जो वंश परंपरा के साथ बढ़ती जाए और साथ ही बल, आयु, कीर्ति तथा कांति का भी वरदान दिया। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण बलराम जी के साथ वहां से विदा हुए। जो मैंने यहाँ पे बताया कि आत्मा का मतलब लक्ष्य है और आत्मा का मतलब आनंद है और सभी का लक्ष्य जो है वो आनंद प्राप्त करना है। सभी आनंद को चाहते हैं केवल, और आनंद ही भगवान है।
आनंद ही ब्रह्म है। जैसे भगवान के अंदर आनंद है ये ठीक नहीं है कहना, ये कहना ठीक है कि भगवान ही आनंद है। इसीलिए सच्चिदानंद भगवान का नाम है। सत का मतलब सत्य, चित्त का मतलब चेतन। वो आनंद जो है वो चेतन आनंद है और सभी उस आनंद को चाहते हैं। हम केवल जितने भी हैं हम सिर्फ भगवान को ही चाहते हैं और किसी को नहीं चाहते हैं। जितने भी जीव हैं, चराचर जीव कोई, जैसे लिखा है रामचरितमानस में, चौपाई में, इसीलिए यहाँ पे ऐसे लिखा है, उन्होंने कहा है आप ही समस्त प्राणियों की आत्मा है। हमारा अल्टीमेट लक्ष्य जो है वो भगवत प्राप्ति है, इसलिए हमको मनुष्य शरीर मिला है।